नमस्कार, the vocabmetry show with Rahul Parashar में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शुभांगी सिंह मिश्रा। तो DLC The Learning club से हमारे साथ Rahul Parashar जी मौजूद हैं, जो कि इन्वेंटर हैं और पेटेंट होल्डर हैं vocabmetry प्रोसेस के। राहुल जी, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो हम इस लर्निंग की प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। पिछले एपिसोड में हमने कई वर्ड्स सीखे और आज भी हम कुछ नए वर्ड्स को सीखेंगे। तो राहुल जी, सबसे पहले आज के पहले वर्ड की बात करते हैं और वो वर्ड है एबिट। इस वर्ड को हम कैसे सीख सकते हैं?
देखिए, अबेट वर्ड का जो हिंदी मीनिंग होता है वो भड़काना, और इंग्लिश में इसे कहते हैं टू इंस्टिगेट, किसी को उकसाना या भड़काना, ठीक है। सो हमने देखा था लास्ट एपिसोड में जब भी वर्ड ए बी से शुरू हो रहे थे तो ए बी से जो मेरा कैरेक्टर आता था उसका नाम था एप, ठीक है। सो यहाँ पर भी वही अप्लाई करेंगे, ए बी से आ गया एप, बैट का मैंने राइमिंग ले लिया बैट से। सो आप पिक्चर में देख रहे हैं बहुत सारे लोग जो हैं वो दंगा कर रहे हैं और एप उनको बैट देकर और ज़्यादा भड़का रहा है। तो मुझे याद हुआ अबेट का मतलब क्या हो गया, टू इंस्टिगेट या किसी को भड़काना। अब मान लीजिए वर्ड कहीं पे भी देखते हैं आप, न्यूज़पेपर में या पैसेज में या जंबल में, एनीवेयर कहीं भी देखते हैं आप, नॉवेल वगैरह में, तो आप vocabmetry अप्लाई कर देंगे। आप देखेंगे ए बी से कौन आ गया, एप, बैट का राइमिंग बैट से ले लिया, तो आपको पूरी पिक्चर दिमाग में आ जाएगी एप ने बैट से क्या करा था, लोगों को और भड़का दिया था, उकसा दिया था। तो अबेट का मतलब क्या हो गया, टू इंस्टिगेट या उकसाना या भड़काना।
राहुल जी, हमारा अगला वर्ड है एबैश। इसे vocabmetry प्रोसेस से कैसे याद किया जा सकता है?
देखिए, अबैश का मतलब होता है टू पुट टू शेम, या हिंदी में कहें तो अपमानित करना। अब वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ए बी से मेरा कैरेक्टर आ गया एप, ऐश का मैं राइमिंग साउंड लूंगा ऐश से, ऐश जिसे हिंदी में हम लोग राख बोलते हैं। तो पासवर्ड क्या तैयार हुआ यहाँ पे अबैश का, एप प्लस ऐश। अब आप पिक्चर में देखते हैं एप जो है एक बंदे के ऊपर ऐश फेंक कर, मतलब वो बहुत सारी भीड़ में खड़ा हुआ है और उसके ऊपर ऐश फेंक देता है और उसे भीड़ में अपमानित कर देता है। तो हमें याद हुआ अबैश का मतलब क्या हो गया, टू पुट टू शेम या अपमानित करना। अब फिर वही बात बोलूंगा, अगर ये वर्ड कहीं देखते हैं तो आप सिर्फ vocabmetry अप्लाई करेंगे। आपको पता है ए बी से कौन आता है, एप, ऐश से आपको याद आ गया राख, तो एप ने ऐश से क्या करा था, अपमानित करा था, टू पुट टू शेम। तो अबैश का मतलब हो गया अपमानित करना, या इंग्लिश में कहें तो टू पुट टू शेम।
हमारा अगला वर्ड है एब्ल्यूशन। काफी बड़ा वर्ड और काफी कठिन वर्ड ये मुझे साउंड कर रहा है, लेकिन राहुल जी हमें इसे आसानी से सिखाएंगे। जी राहुल जी, एब्ल्यूशन हम कैसे याद कर सकते हैं?
देखिए, एब्ल्यूशन वर्ड का मतलब होता है ritual washing of the body, जैसे हिंदी में हम कहते हैं पवित्र स्नान, जैसे गंगा स्नान करने जाते हैं हम, नर्मदा स्नान करते हैं, दैट इज व्हाट एब्ल्यूशन। फिर वही फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, हमें पता है हमेशा ए बी से कौन आता है, एप, ल्यूशन का राइमिंग ले लूंगा मैं लोशन से, लोशन होता है बॉडी लोशन। सो पासवर्ड क्या तैयार हुआ एब्ल्यूशन का, एप प्लस लोशन। अब हम स्टोरी पे गए तो हम क्या देखते हैं, एप जो है वो लोशन से पवित्र स्नान करता है और अक्सर हम पवित्र स्नान करने के बाद कहाँ जाते हैं? मंदिर। तो हमें याद हुआ एब्ल्यूशन का मतलब क्या हो गया? Ritual washing of the body, या हिंदी में कहें तो पवित्र स्नान। फिर वही बात कहूंगा, अगर वर्ड को कहीं भी देखते हैं तो सीधे अप्लाई करेंगे vocabmetry. ए बी से आ गया एप, ल्यूशन का राइमिंग ले लिया लोशन से, तो पूरी स्टोरी दिमाग में क्लिक करेगी। एप ने लोशन से क्या करा था? करेक्ट, पवित्र स्नान। तो एब्ल्यूशन मतलब क्या हो गया? Ritual washing of the body, या हिंदी में कहें तो पवित्र स्नान।
और अब बात करते हैं स्कूल्स की। vocabmetry प्रोसेस को स्कूल्स, जहां पर बच्चे किसी भी लैंग्वेज का बेसिक सीखते हैं, वहां भी यूज किया जा सकता है क्या?
अगर हम स्कूल की बात करते हैं तो भोपाल में कई सारे ऐसे स्कूल हैं जिसको हमने अप्रोच करा है और जिन्होंने हमारी vocabmetry प्रोसेस को समझा है। और मज़ेदार बात यह है कि कई सारे स्कूल में हमारे कोर्स शुरू हो चुके हैं जहां पर हम vocabmetry की हेल्प से वर्ड्स याद करवा रहे हैं, क्योंकि बच्चों को आज से पहले वर्ड्स याद कराने के लिए कोई कंसेप्ट नहीं था। स्कूल में क्या होता था, वर्ड ऑफ द डे बता देते थे कि रोज़ एक वर्ड बता दिया जाता था और बच्चा उसको भूल जाता था। लेकिन जब से कुछ स्कूलों ने ये हमारा स्टार्ट करा है vocabmetry प्रोसेस, उनके अब बहुत शानदार रिजल्ट आ रहे हैं। और मैं यहाँ से ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर और भी कोई स्कूल चाहता है इस प्रोसेस को अपने स्कूल में अप्लाई करना, तो वो हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकता है और वहाँ से वो हमें कनेक्ट कर सकता है और उसके स्कूल में भी vocabmetry का जो है हम लोग पढ़ाने के लिए उसको परमिशन दे देते हैं। हमारे कुछ तरीके हैं जिससे वो अपने स्कूल में vocabmetry से अपने बच्चों को वोकैबुलरी और ग्रामर पढ़ा सकता है।
बिल्कुल, यानी ये कहा जाए कि ये ऐसा प्रोसेस है जो बच्चों के लिए लर्निंग को काफ़ी ज़्यादा आसान कर रहा है। राहुल जी, फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका आज की इस चर्चा के लिए।
Thank you.
तो जिस तरह से हमने देखा है कि हमारे दर्शकों ने लगातार पिछले एपिसोड में भी वर्ड सीखे, आज भी आपने वर्ड सीखे, अगले एपिसोड्स में भी हम आपको कुछ नए वर्ड सिखाएंगे, वो भी ईजी वे में। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।